शिवी टीवी रूही का जादा समय उसकी माता के साथ ही बीटता था पर फिर भी वो अपनी माता से जादा अपने पिता से प्यार करती थी और रूही अपने पिता की भी बहुत लाडली थी जब भी कोई त्योहार पास आने वाला होता था रूही हर पल अपनी माता से यही पूछती थी कि मा मा, पिताजी कब आने वाले हैं? और जब भी उसके पिताजी चुट्टी लेकर घर आते थे, तो रूही के लिए काफी सारे तोफेच चौकलेट लाते थे. इस बार होली का त्योहार पास था. होली दस दिनों बाद थी. रूही अपनी माता से पूछती है, मा, पिताजी कब आएंगे? बेटा, अभी पिताजी को आने में थोड़ा सा वक्त है. पर क्यों मा, अब तो होली भी आने वाली है? हाँ बेटा, पर अभी होली को आने में दस दिन बाकी है. हाँ मा, तो क्या हुआ, पिताजी को फोन करके बोलो ना जल्दी आने के लिए. नहीं मा मुझे नहीं पता आप पिताजी को अभी फोन करी और ये भी कहना कि वो मेरी ले रंग और चॉकलिट भी लेकर आएं और एक संदर सी ड्रेस भी लेकर आएं नहीं बेटा अभी नहीं बोला ना मैंने शाम को फोन करूंगी मा के मना करने पर रूही बहुत तेज तेज रोने लगती है और अपनी मा से गुसा भी हो जाती है रूही ऐसे नहीं रोते बेटा अच्छा चलो तुम चुप हो जाओ नहीं पहले आप पिताजी को फोन करो अच्छा ठीक है मैं कर रही हूँ फोन अभी अब तो चुप हो जाओ रूही चुप हो जाती है और कहती है माँ आप कितनी अच्छी है अब रूही की माँ उसके पिताजी को फोन लगाती है और बोलती है रूही के पिताजी आप कब आएंगे, आपकी लादली देखिये न, कैसे जित कर रही है रूही के पिताजी बोलते है लाओ, तुम मेरी रूही से बात कराओ, तुम फोन उसको दो रूही की माता रूही को फोन देती है और कहती है ये लो रूही बेटा, अपने पिताजी से तुम ही पूछ लो कि वो कब आएंगे रूही अपनी माता से फोन लेकर अपने पिताजी से बात करने लगती है पिताजी, आप कब आओगे? मैं बहुत जल्दी आ रहा हूं बेटा पर कब? और किती जल्दी पिताजी, अब तो होली भी आने वाली है, सिर्फ दस दिन रह गए है होली के हाँ बेटा, मैं जानता हूँ कि होली आने वाली है, इसलिए मैं तीन दिन बाद आ रहा हूं घर ठीक है पिताजी, पर आप मेरे लिए बहुत सारे रंग, चॉकलेट और सुन्दर सी ड्रेस भी लेकर आना ठीक है बेटा, और भी कुछ लाना है क्या? नहीं पिताजी, और कुछ नहीं लाना, बस हाँ आप जल्दी आ जाएए ठीक है बेटा, अब मैं फोन रखता हूं, और करनल के पास जाकर चुट्टी लेता हूं ठीक है पिताजी अब फोन काटकर रूही के पिताजी करनल के पास जाते हैं, और तीन दिन के बाद से चुट्टी मांगते हैं होली तक के लिए उनके कर्णल उनको चुट्टी दे देते हैं पर जब रूही के पिताजी कर्णल के पास से चुट्टी लेकर शाम को दोबारा ड्यूटी पर होते हैं तब अचानक से उनके पास कहीं से बॉम आगिरता है और उनके बेहत पास होने की वज़े से बॉम के फटने से रूही के पिताजी के हाथ पैर में इतनी चोटाती है कि उनके पूरे शरीर में इस बॉम का गलत असर ना पड़े इसलिए उनके आधे हाथ को काटना पड़ता है इस वज़ा से रूही के पिताजी बहुत दुखी होते हैं और मन ही मन सोचते हैं कि मुझे अपनी छुट्टी कैंसिल करा देनी चाहिए वरना रूही मेरी इस हालत को देखेगी तो वो बहुत दुखी हो जाएगी और बहुत रोईगी रूही के पिताजी का वही पर एक दोस्त भी होता है जिससे रूही के पिताजी अपने मन की सारी बात करते है रूही के पिताजी अपने दोस्त के पास जाते हैं और उससे बोलते है अनुज मैं बहुत बड़े दुख में हूँ हाँ मैं जानता हूँ तुम अपने हाथ को लेकर दुख में हो ना नहीं नहीं अनुज मैं उस बारे में बात नहीं कर रहा तो फिर किस बारे में और कौन से दूसरे दुख में हो तुम मैं रूही को लेकर परिशान हूँ जब वो मेरे हाथ देखेगी तो उसको कैसा लगेगा मैं सोच रहा हूँ मैं इस बार घर ना जाओ अगर मैं घर गया तो उसकी हूली खराब हो जाएगी तुम ये क्या बोल रहे हो विवेक हाँ मैं सही कह रहा हूँ अनुझ मुझे ऐसा ही करना चाहिए नहीं विवेक तुमको ऐसा बिलकुल नहीं करना चाहिए पर क्यों अनुझ क्योंकि ये जो तुम्हारा हाथ है अब वो हकीकत है कभी न कभी तो उसको पता लगेगा ही आज नहीं तो कल तो फिर मुझे क्या करना चाहिए तुमको छुट्टी लेकर घर जाना चाहिए क्योंकि अगर तुम्हारी बेटी को ये बाद बाद में पता लगी तो उसको और बुरा लगेगा हाँ तुम ये तो सही कह रहे हो अनुझ और अगर तुम घर नहीं जाओगे तो बेशक तुम्हारी बेटी का त्योहार अच्छा ना रहे ऐसा हो सकता है तुम उसके साथ रहोगे तो वो पहले तुम्हारे हाल को देखकर जरूर रोएगी परिशान होगी पर तुम उसको होसला देना और समझाना ठीक है अनुझ मैं जाता हूँ घर और मैं उसको भी समझाऊंगा तुम्हारा शुक्रिया मेरा होसला बढ़ाने के लिए वरना मैं तो बहुत परिशान हो गया था शुक्रिया की कोई जरूरत नहीं है दोस्ती में ठीक है अनुझ फिर मैं जाता हूँ घर अब रूही के पिताजी की छुटी का समय आ गया और वो ट्रेन पकड़कर घर आ जाते हैं और घर की गेट पर आकर आवाज मारते हैं रूही दर्वाजा खोलो देखो मैं वापस आ गया हूँ रूही जल्दी से आकर दर्वाजा खोलती है रूही की मा भी अंदर से बाहर गेट पर आ जाती है रूही की पिताजी एक हाथ में अपना बैग लिए और दूसरा हाथ अपनी कमर के पीछे रखे रखते हैं पिताजी आप आ गए हाँ बिटा मैं आ गया पिताजी, आपी अपने पीछे क्या चुपा रहे हैं हाथ में? रूही अपने पिताजी को देख कर सोचती है शायद पिताजी मेरे लिए जो रंग, ड्रेस और चॉकलेट्स लाए हैं वो चुपा रहे हैं पर रूही के पिता तो असल में अपने हाथ को छुपा रहे थे, जो आधा कट चुका है, चलो बेटा, पहले अंदर घर में चलो, नई पिता जी, अभी दिखाईए, अरे दिखा दीजिये न, पिता जी थोड़ा उदासी के साथ कहते हैं, रूही की मा, रूही को लेकर घर में चलो अंदर, बेटा रूही, तुम्हारे पिता जी थक गए होंगे, चलो पहले पिता जी को अंदर आकर थोड़ी देर आराम करने दो, अब सारे अंदर घर में आ जाते हैं, रूही के पिता जी, अपना हाथ अब भी छुपाए रखते हैं, और रूही से बोलते हैं, रूही कि मा घबराहट के साथ पूछती है क्या हुआ तुमको मैंने रूही से अलग इसलिए बुलाया है कि तुम मेरी परेशानी समझ सको और इस चीज का दुख मनाने के बज़ाए रूही को भी समझाओ कि वे रोए ना हुआ क्या है आप ये तो बताईए देखो तुम जादा मत घबराना और ना ही रोना अगर तुम रोई तो हम रूही को कैसे समझाएंगे मेरी तो कुछ समझ नहीं आ रहा आप क्या कहना चाते हैं पिताजी अपना हाथ आगे करके दिखा देते हैं और सारी बात बताते हैं ये कैसे हुआ रूही की मा बहुत परिशान हो जाती है रूही के पिताजी की ये हालत देखकर और उसकी आँखों से आशू भी निकलने लगते हैं पर वो ये सोच कर कि अगर वही ऐसे रोने लगेगी तो रूही का क्या होगा वो खुद को संभालती है और रूही के पिताजी से कहती है अब क्या हाल होगा कि हमें उसको समझाना पड़ेगा कि रोने से और दुख मनाने से कोई फाइदा नहीं है अब जो हो गया सो हो गया अब भी सच को सीकार कर लो तुम भी इतना कहकर पिताजी रूही को आवाज देकर बुलाते हैं रूही, हमारे पास आओ आई पिताजी रूही अपने पिताजी के पास आती है और पिताजी रूही से कहते है रूही, मैं तुम्हें एक बात बता रहा हूँ हाज पिताजी, कहिए न पिता जी रूही को भी सारी बाते बता देते हैं कि उनके साथ क्या हुआ पहले तो पिता जी का हाल देख कर रूही बहुत रोती है पर रूही को उसकी माता और पिता दोनों बहुत समझाते हैं और उसको चुप करा लेते हैं कि बेटा हमें तो देश के लिए ही जीना और देश के लिए ही मरना है हमारे लिए क्या कोई तयोहार और क्या परिवार जब हम ड्यूटी पर होते हैं तो हमें ये भी नहीं पता होता कि हम अगले पल कहा होंगे, किस हाल में होंगे इतना बोलकर, रूही के पिताजी बैग में से चॉकलेट, रंग और जैसा की रूही ने कहा था एक ड्रेस के लिए वो निकाल कर देते हैं और कहते हैं ये लो रूही, तुमने जो जो कहा था मैं तुम्हारे लिए सब लेकर आया हूँ पर पिताजी, आपके हाथ का क्या? बेटा, जो हो गया, सो हो गया हमें हमारे साथ हुई गलत बात को सोच कर अपने आने वाला वक्त खराब नहीं करना चाहिए बलकि आने वाले वक्त को खुशी से जीना चाहिए रूही अपने पिता की बात को अच्छे से समझ जाती है और अब वो तीनों इस गम को भुला कर होली के दिन को भी बहुत खुशी से मनाते हैं